चल अब थोड़ी देर चुप हो जा, मैं काम कर लूँ। गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप? तो चलिए आज हम 30 अक्टूबर को बनने वाले haryana current affair के क्वेश्चनों को रिवीजन कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आपने हमारी haryana current affair की कोई भी वीडियो मिस की है तो आपको वो दोबारा से देखने की जरूरत नहीं है। आप हमारे haryana current affair को पीडीएफ के रूप में पढ़ सकते हैं। एक महीने की पीडीएफ आपको पंद्रह रुपये में, छः महीने की चालीस रुपये में और एक साल की साठ रुपये में मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप चाहें तो वहाँ पर जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आता है या फिर डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर दीजिए, हम आपको पीडीएफ फाइल है वो व्हाट्सअप पर ही सेंड कर देंगे। तो चलिए चलते हैं हाँ आज की वीडियो पर। तो पहला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में पहली बार एमएसपी पर किस फसल की खरीद होगी?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो ये खरीद होगी मूंगफली की। हरियाणा सरकार पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर मूंगफली की खरीद करने जा रही है। किसानों को प्रति क्विंटल पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये एमएसपी दिया जाएगा। सरकार एक नवंबर से खरीद शुरू करने जा रही है। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव पी के दास ने मूंगफली खरीद को लेकर सोमवार को अहम बैठक ली है, जिसमें कई निर्णय लिए गए हैं। दास ने बताया है कि राज्य में प्रति एकड़ आठ क्विंटल मूंगफली उत्पादन का अनुमान है। उन्होंने बताया है कि सत्रह हज़ार आठ सौ चालीस किसानों ने मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर खुद को फसल बिक्री के लिए पंजीकृत किया है। एसीएस ने बताया है कि सात मंडियों में मूंगफलियों की खरीद की जाएगी, जिनमें हिसार, आदमपुर, सिरसा जिले की कालावाली, ऐलनाबाद, नाथुसरी चोपटा व फतेहाबाद जिले में फतेहाबाद व भट्टू कला शामिल हैं। पीके दास ने बताया है कि मूंगफली के कुल उत्पादन की 25% खरीद केंद्र सरकार की पीएसएस योजना के तहत की जाएगी, जबकि बाकी खरीद हरियाणा सरकार अपने लिए करेगी। हरियाणा की तरफ से हैफेड किसानों की मूंगफली खरीदेगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर दो, किस देश की तर्ज पर स्वर्ण मनी यूथ वेलफेयर्स नाम की एक संस्था ने प्लास्टिक कचरे को कम करने के लिए एक ऐसा पेन बनाया है जो मिट्टी में फेंकने से पौधा बन जाएगा? तो ये बनाया गया है रूस के तर्ज पर। पेन का कचरा इक्यानवे फीसदी रिसाइकिल नहीं हो पाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल 160 से 240 करोड़ प्लास्टिक पेन बाजार में आते हैं, जिसकी वजह से प्लास्टिक कचरा उत्पन्न होता है। इसका इक्यानवे फीसदी प्लास्टिक कचरा रिसाइकिल नहीं होता है। प्लास्टिक वेस्ट पर जारी 2018-19 की अपनी वार्षिक रिपोर्ट में बताया गया था कि उस समय देश में तैंतीस लाख साठ हज़ार अड़तालीस टन प्लास्टिक कचरा उत्पन्न हुआ था। टॉक्सिक्स लिंक के द्वारा जारी एक study single use plastic the last straw के अनुसार केवल एक महीने में केरल के ही स्कूल छात्र करीब 1.5 करोड़ पेन को फेंक देते हैं।
वीडियो पर आगे चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है एक free test series जिसको नाम दिया गया है ट्रम्प का। ट्रम्प आपको मदद करेगा IBPS Clerk Pre और Mains को क्लियर करने में, जिसमें आपको मॉक टेस्ट एक्स पैटर्न्स के मिलेंगे। यह ट्रम्प एक नवंबर से शुरू हो रहा है जो कि बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर पहले हफ्ते में pre level subject wise test और उनका एनालाइज किया जाएगा। दूसरे हफ्ते में full length pre level test और उनका एनालाइज किया जाएगा। तीसरे हफ्ते में main level subject wise test और उनका एनालाइज किया जाएगा और चौथे हफ्ते में main level full length test और उसका एनालाइज किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर स्ट्रेटजी सेशंस भी मिलेंगे जो आपको एग्जाम्स को क्रैक करने में मदद करेंगे। Quant analytics and strategy Ashish Arora करवाएंगे, English analytics and strategy Nimesh Bansal करवाएंगे, reasoning analytics and strategy Ankush Lamba करवाएंगे, GA and FA analytic and strategy Sukesh Bhatnagar करवाएंगे। यहाँ आपको प्राइज़ भी मिल सकते हैं, उनके बारे में मैं वीडियो में आपको बता दूंगा कैसे आपको ये प्राइज़ हासिल करने हैं। तो अगला प्रश्न है, हरियाणा में किस अनुसंधान केंद्र ने प्याज की महज पिचहत्तर दिन में तैयार होने वाली किस्म विकसित की है? तो ये विकसित की है NHRDF ने। हरियाणा के करनाल में स्थित राष्ट्रीय बागवानी अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान क्षेत्रीय केंद्र ने प्याज की नई किस्म तैयार की है जो मात्र पिचहत्तर दिन में बनकर तैयार हो जाती है। इस प्याज के कारण काफ़ी हद तक प्याज की समस्या दूर हो सकेगी। संस्थान के उप निदेशक डॉक्टर बी के दुबे का दावा है कि देश में इससे कम समय में तैयार होने वाली प्याज की कोई अन्य किस्म नहीं है। यह किस्म कम समय में अधिक पैदावार देने वाली किस्म है। इससे एक हेक्टेयर में महज पिचहत्तर दिनों में 350 से 400 क्विंटल प्याज की पैदावार आसानी से ली जा सकती है। National Bureau of Plant and Genetics Research Pusa New Delhi की ओर से इस किस्म को नेशनल आइडेंटिटी नंबर मिल चुका है। जल्दी ही यह किसानों के बीच होगी। इस किस्म में दडू नहीं निकलता है। अब तक जितनी भी वैरायटी आई हैं सभी में दडू निकलने की समस्याएं हैं। फसल की मैच्योरिटी के समय सारे पौधे अपने आप ज़मीन पर गिर जाते हैं। इससे भंडारण अच्छा होता है, ज़्यादा काट छांट भी नहीं करनी होती है। यह भंडारण में अब तक की सबसे लंबी चलने वाली उत्तम किस्म है। इसके बाद है, हाल ही में मुख्यमंत्री कार्यालय का ओवरऑल इंचार्ज किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है दीपेंद्र सिंह ढेसी को। तो यहाँ पर फोटो में देख सकते हैं, यही है दीपेंद्र सिंह ढेसी। हरियाणा के मुख्यमंत्री कार्यालय में हुए फेरबदल के बाद मौजूदा अधिकारियों के बीच कामकाज का नए सिरे से बंटवारा कर दिया गया है। मुख्यमंत्री कार्यालय में आठ अधिकारी सरकार का कामकाज देखेंगे। सीएम के मुख्य प्रधान सचिव दीपेंद्र सिंह ढेसी के पास जहां एक दर्जन विभाग होंगे, वहीं उन्हें मुख्यमंत्री कार्यालय का ओवरऑल इंचार्ज बनाया गया है। यानी कि बाकी अधिकारियों की रिपोर्टिंग ढेसी ही ढेसी ही करेंगे।
सीएम की उप प्रधान सचिव आशिमा बराड़ के पास सबसे ज़्यादा तेरह विभागों का कामकाज होगा। सीएम के प्रधान सचिव राजेश खुल्लर के विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक बनने के बाद मुख्यमंत्री कार्यालय में बदलाव किया गया था। रिटायर मुख्य सचिव डीएस ढेसी को हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग के चेयरमैन पद से वापस बुलाकर सीएम का मुख्य प्रधान सचिव नियुक्त किया गया था। मंत्रिमंडल के प्रस्ताव, विधेयक, कानून संबंधी और व्यापारिक मामले ढेसी स्वयं देखेंगे। आबकारी एवं कराधान, अर्बन लोकल बॉडी, गृह उद्योग, सिंचाई और सामान्य प्रशासन समेत ढेसी एक दर्जन विभागों का कामकाज देखेंगे। इसके बाद है, हाल ही में पलवल में यशवंत राव होलकर की कौन सी पुण्यतिथि बनाई गई है? तो ये बनाई गई है दो सौ नौवीं पुण्यतिथि। यशवंत राव होलकर एक ऐसे भारतीय शासक थे जिसने अकेले दम पर अंग्रेज़ों को नाकों तले चने चबाने पर मजबूर कर दिया था। यशवंत सिंह होलकर एक ऐसे शासक थे जिसका खौफ अंग्रेज़ों में साफ साफ दिखाई देता था। ये एक ऐसे शासक थे जिसके साथ अंग्रेज़ हर हाल में बिना शर्त समझौता करने को तैयार रहते थे। ये एक ऐसे शासक थे जिसे अपनों ने ही बार बार धोखा दिया, फिर भी जंग के मैदान में इन्होंने कभी भी हिम्मत नहीं मानी। तो इनकी ही दो सौ नौवीं जो जयंती है यह पलवल में बनाई गई है। तो वीडियो पर आगे चलने से पहले दोस्तों, इकतीस अक्टूबर को शाम छः बजे आपको पूरे महीने के टॉप सत्तर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जो कि परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के ही मैंने इस वीडियो में शामिल किया है, तो इस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिए। एक ही वीडियो में आपको ये सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। मात्र चालीस मिनट की ये वीडियो होगी और आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे, तो इसे मिस करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो पर। हाल ही में कौन सा ऐसा पर्व मनाया गया है जो हरियाणवी लोक संस्कृति का अभिन्न हिस्सा है? तो ये मनाया गया है सांझी पर्व। पश्चिम बंगाल समेत देश के कई हिस्सों में दुर्गा पूजा और नवरात्रों में माता के नौ रूपों को पूजा जाता है। उसी प्रकार हरियाणा लोक संस्कृति में अश्विन मास के नौ दिन शारदीय नवरात्रा में कन्याओं द्वारा लोक माता सांझी की पूजा की जाती है। अमावस्या के दिन इस सांझी को चिकनी मिट्टी और गोबर से माता के रूप में बनाया जाता है। पूजन और आरती के बाद सांझी को मटकों में डालकर व दिया जलाकर महिलाएं गीत गाती हुई सरोवर या जोहड़ में सांझी का विसर्जन करती हैं। जब लड़कियां इस सांझी को मटकी में डालकर विसर्जन के लिए जाती हैं, तब लड़के सांझी की मटकी को डंडों से तोड़कर सांझी को अपनी ससुराल में रहने और सुखी जीवन जीने का संदेश देते हैं। इसके बाद है ग्लोबल एडल्ट टोबैको सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में कितने प्रतिशत सभी वयस्क तंबाकू युक्त धूम्रपान करते हैं? तो इसका उत्तर जानने से पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे पर ऑल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है वो आपको मिल सके सबसे पहले। तो इसका आंसर है तेईस पॉइंट छः प्रतिशत। तंबाकू से बच्चों और युवा पीढ़ी को दूर करने के लिए दिल्ली की कंज्यूमर वॉइस ने सरकार से अपील की है कि हरियाणा में तंबाकू विक्रेता लाइसेंस को लागू किया जाए। केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी global adults tobacco survey report कहती है कि तंबाकू के सेवन से देश में हर साल करीब 10 लाख मौतें होती हैं। हरियाणा के आंकड़ों की माने तो उनतालीस पॉइंट एक प्रतिशत पुरुष, छः पॉइंट तीन प्रतिशत महिलाएं और तेईस पॉइंट छः प्रतिशत सभी वयस्क या तो तंबाकू युक्त धूम्रपान करते हैं या धुआं रहित तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं। पंद्रह से सत्रह साल आयु वर्ग के युवाओं में तंबाकू के उपयोग की व्यापकता जी ए टी एस वन में जीरो पॉइंट जीरो प्रतिशत से बढ़कर जी ए टी एस टू में चार पॉइंट जीरो प्रतिशत हो गई है। इसके बाद है हरियाणा के वयोवृद्ध पत्रकार फास्ट न्यूज़ के निर्देशक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये थे श्री अवतार कृष्ण। तो क्वेश्चन पर आगे चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता रहा था कि जो प्राइज़ की मैं बात कर रहा था वो आपको कैसे मिलेगा, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप अनअकैडमी के इस टेस्ट में इनरोल करते हैं तो आपको एक से पाँच तक की रैंक हासिल करनी है। उस रैंक में आपको एक हज़ार का अमेजन वाउचर देखने को मिलेगा। और प्राइज़ प्राप्त करने के लिए टेस्ट आपको लाइव अटैम्प्ट करने होंगे। ये टेस्ट अनअकैडमी के top educators लेकर आए हैं और उसके साथ डिटेल्ड परफॉर्मेंस रिपोर्ट भी होगी जो आपको हेल्प करेगी आपकी परफॉर्मेंस कंपेयर और ट्रैक करने में। इनरोल करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आपको उस लिंक पर क्लिक करना है और क्लिक इनरोल्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो प्रिपरेशन है वो आप एक नवंबर से स्टार्ट कर पाएंगे। इस लिंक को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उनके साथ साथ भी तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको हमारा कोड Y T H one zero मिलता है, अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको इस टेस्ट के अंदर कुछ छूट भी देखने को मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत अभियान के तहत हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है प्रथम पुरस्कार। स्वच्छ भारत अभियान के तहत हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र को प्रथम पुरस्कार मिला है। पढ़े लिखे और अच्छे लोग चुनकर पंचायतों में आए हैं। ग्रामीण क्षेत्रों को इसका काफ़ी ज़्यादा लाभ हो रहा है। इसके बाद है हरियाणा दिवस, यानी कि एक नवंबर को मनाया जाता है। इस दिन के अवसर से प्रदेश की नई औद्योगिक नीति को लागू किया गया है। इस नीति को क्या नाम दिया गया है? तो इस औद्योगिक नीति को नाम दिया गया है उद्योग एवं रोजगार नीति 2020। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने शनिवार को कहा है कि हरियाणा की नई औद्योगिक एवं रोजगार नीति 2020 आगामी 1 नवंबर को हरियाणा दिवस से लागू की जाएगी। उन्होंने कहा है कि वहीं हरियाणा के युवाओं को रोजगार देने की नीति भी तय की गई है। युवाओं को राज्य में पिचहत्तर फीसदी प्राथमिकता दी जाएगी।
तो यहाँ पर दोस्तों हमारा, हमारे जो haryana current affair हैं वो ख़त्म होते हैं। अब हम अपना छोटा सा रिवीजन टेस्ट ले लेते हैं, जिससे हमें ये सभी क्वेश्चन हैं ये अच्छे से याद हो जाएंगे। हरियाणा राज्य में पहली बार एमएसपी पर किस फसल की खरीद होगी? तो ये होगी मूंगफली की। किस देश की तर्ज पर स्वर्ण मनी यूथ वेलफेयर नाम की एक संस्था ने प्लास्टिक कचरा को कम करने के लिए एक ऐसा पेन तैयार किया है जो मिट्टी में फेंकने से पौधा बन जाएगा? तो ये किया है रूस के तर्ज पर। हरियाणा में किस अनुसंधान केंद्र ने प्याज की महम पिचहत्तर दिन में तैयार होने वाली किस्म विकसित की है? तो ये की है एन एच आर डी एफ अनुसंधान केंद्र ने। हाल ही में मुख्यमंत्री कार्यालय का ओवरऑल इंचार्ज किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है दीपेंद्र सिंह ढेसी को। हाल ही में पलवल में यशवंत राव होलकर की कौन सी पुण्यतिथि बनाई गई है? तो ये बनाई गई दो सौ नौवीं पुण्यतिथि। हाल ही में कौन सा ऐसा पर्व बनाया गया है जो हरियाणवी लोक संस्कृति का अभिन्न हिस्सा है? तो ये है सांझी पारो। इसके बाद है ग्लोबल एडल्ट्स टबैको सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में कितने प्रतिशत सभी वयस्क तंबाकू युक्त धूम्रपान करते हैं? तो ये करते हैं तेईस पॉइंट छः प्रतिशत। हरियाणा के वयोवृद्ध पत्रकार फास्ट न्यूज़ के निदेशक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये थे श्री अवतार कृष्ण। इसके बाद है स्वच्छ भारत अभियान के तहत हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है प्रथम पुरस्कार। हरियाणा दिवस के अवसर से प्रदेश की नई औद्योगिक नीति को लागू किया गया है। इस नीति को क्या नाम दिया गया है? तो इसको नाम दिया गया है उद्योग एवं रोजगार नीति 2020। तो यहीं पर दोस्तों हमारा रिवीजन टेस्ट भी खत्म होता है। अब हम देख लेते हैं कल का क्वेश्चंस। कल हमने आपसे पूछा था कि हरियाणा के किस जिले की बेटी अनुज नेहरा ने यूपीएससी की परीक्षा में टॉप किया है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने बिल्कुल इसका सही आंसर दिया था, लेकिन जिन्हें नहीं मालूम है उन्हें बता दूं कि इसका राइट आंसर है पानीपत की बेटी अनुज नेहरा ने यूपीएससी में टॉप किया है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने यू डबल पी एस सी दो हज़ार अठारह का परिणाम जारी कर दिया है। इस बार हरियाणा के पानीपत की रहने वाली अनुज नेहरा ने पहले ही प्रयास में टॉप किया है। अनुज नेहरा इससे पहले संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा भी दो बार दे चुकी हैं। पिछली परीक्षा में दो अंकों से चयन नहीं हो पाया था। पिता फौज से हवलदार की पोस्ट से सेना सेवानिवृत्त हैं और भाई पीजीआई में सर्जन हैं।
Subscribe to my channel.
तो चलिए अब हम देख लेते हैं आज का क्वेश्चन।
And also press this bell icon.
आज का क्वेश्चन है कि विश्व के top ten airlines stocks list में भारत की कौन सी एकमात्र कंपनी शामिल है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, Air Asia India, Go Air, IndiGo या फिर जेट एयरवेज। आपको राइट ऑप्शन हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। कल की वीडियो में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो को पसंद अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए कल मिलेंगे ऐसी ही एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।